जय श्री राम मेरे प्यारो, मैं ऋतिक बघेल स्वागत करता हूं आप सभी का आपके YouTube channel BAGHEL classes पर। और आज की वीडियो में बात करेंगे कक्षा बारहवीं के गणित बोर्ड एग्जाम 2022-2023 के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। जो हमारा पहला चैप्टर है वो है हमारा संबंध एवं फलन। इसमें जो हमारा आ रहा है इस बार वो हमारा फाइव मार्क्स का आ रहा है, जिसमें हमारे तीन ऑब्जेक्टिव आएंगे, एक टू मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। तो आइए हम देखते हैं इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो आप उदाहरण नंबर चार निकाल लीजिए पेज नंबर चार पे। उदाहरण नंबर चार, उदाहरण नंबर पांच काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है। और जो आपकी मेन एक्सरसाइज है उसमें आपको question number second, question number third, question number fourth, question number fifth, question number six, इसकी प्रैक्टिस करनी है। और आपके लास्ट में जो ऑब्जेक्टिव दिए हैं पेज नंबर आठ पे पंद्रह और सोलह, इसकी आपको प्रैक्टिस करनी है। जी मेरे प्यारों, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आपकी बुक में जितने भी चैप्टर्स में ऑब्जेक्टिव दिए और लास्ट में जो चैप्टर का सारांश दिया है ये आपको पढ़ना है, क्योंकि आपके बोर्ड एग्जाम में जो भी आता है या आपके जो भी एग्जाम में ऑब्जेक्टिव आते हैं वो यहीं से ही आते हैं। तो आपको उनको अच्छी तरीके से पढ़ना है और उसकी भी अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करनी है। जी मेरे प्यारों, हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट एक्सरसाइज की ओर, जो कि हमारी वन पॉइंट टू। इसमें आप उदाहरण नंबर आठ लगा लीजिए पेज नंबर दस पे, और उदाहरण नंबर ग्यारह पेज नंबर दस पे ही है, है ना, थोड़ा उसका सॉल्यूशन ग्यारह पे है। तो आप मेन एक्सरसाइज में आइए वन पॉइंट टू की, जो कि पेज नंबर बारह पे दी है। उसमें आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ इंपॉर्टेंट है और क्वेश्चन नंबर सिक्स इंपॉर्टेंट है। जी मेरे प्यारो, एक्सरसाइज वन पॉइंट थ्री की बात करें तो इस साल ये आपकी रिड्यूस कर दी गई है और वन पॉइंट फोर भी आपकी रिड्यूस कर दी गई है। सिर्फ आपकी दो एक्सरसाइज आनी है पहले चैप्टर में से, वन पॉइंट वन और वन पॉइंट टू। जी मेरे प्यारो, ये थे आपके पहले चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। लास्ट में आपका सारांश दिया है जो कि आपको हर चैप्टर के लास्ट में दिया जाएगा, ये आपको पढ़ना है, मैं आपको रिपीट कर चुका हूं। और वही पढ़ना है जो जो आपके चैप्टर में आ रहा है, जो रिड्यूस हो चुका है यानी कम कर दिया गया, हटा दिया गया है, वो आपको नहीं पढ़ना है। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर पे, जो कि हमारा चैप्टर नंबर सेकंड प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन। इसमें से जो आपका आ रहा है वो सिक्स मार्क्स का आ रहा है, जिसमें आपके चार ऑब्जेक्टिव आएंगे और एक टू मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। वहीं बात करें, आपको एक बॉक्स दिया होगा, डिब्बा दिया होगा, पेज नंबर फोर्टी सिक्स पर टेबल दी होगी, ये आपको पढ़नी है क्योंकि यहीं से ही आपके ऑब्जेक्टिव आते हैं। और आपको एक्सरसाइज two point one with example practice करनी है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आएगा ही आएगा। वहीं बात करें नेक्स्ट एक्सरसाइज की टू पॉइंट टू, तो इसमें आपको उदाहरण नंबर चार की प्रैक्टिस करनी है, उदाहरण नंबर पाँच की प्रैक्टिस करनी है और उदाहरण नंबर छः की प्रैक्टिस करनी है। वहीं बात करें एक्सरसाइज टू पॉइंट टू, तो टू पॉइंट टू में आपको क्या करना है, question number fifth, question number six, question number seven, question number eight, question number eleven, question number thirteen, fourteen, fifteen, question number sixteen, seventeen और आपको ऑब्जेक्टिव तो करने हैं नाइनटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन। जी मेरे प्यारो, इसमें से कुछ मिसलेनियस के भी सवाल लेंगे क्योंकि इसमें से मिसलेनियस में आता है। तो उदाहरण नंबर नौ आपको करना है, उदाहरण नंबर दस आपको करना है। वहीं मेन एक्सरसाइज की बात करें तो question number first, question number second है ना, ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Question number twelve, question number thirteen, fourteen, fifteen और सिक्सटीन, सेवनटीन ऑब्जेक्टिव तो आप करोगे ही करोगे और इसके सारांश को भी आपको पढ़ना है। तो जी मेरे प्यारे, ये थे चैप्टर सेकंड के इंपॉर्टेंट। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर पे, जो कि हमारा चैप्टर नंबर थर्ड मैट्रिसेस यानी कि आव्यूह। इसमें से आपका सिक्स मार्क्स का आना है, वन मार्क्स की चार ऑब्जेक्टिव और टू मार्क्स का एक क्वेश्चन। जी मेरे प्यारों, तो इसमें जो टू मार्क्स का आएगा वो बेशक आएगा। तो हमारी शुरुआत की एक्सरसाइज है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, जिसमें से आपका उदाहरण नंबर तीन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वहीं बात करें मेन एक्सरसाइज की, तो question number first, question number second, question number fifth, question number six, question number eight, ninth और टेंथ, एट नाइन टेंथ तो आपके ऑब्जेक्टिव है, ये आपको प्रैक्टिस करनी है। वहीं बात करें नेक्स्ट एक्सरसाइज की, तो उदाहरण नंबर छः आपको करना है पेज नंबर सेवेंटी थ्री पे, उदाहरण नंबर सात पेज नंबर सेवेंटी फाइव पे, उदाहरण नंबर नौ दस इनकी आपको प्रैक्टिस करनी है। वहीं बात करें मेन एक्सरसाइज की, है ना, तो उदाहरण नंबर तेरह चौदह पंद्रह ये तो करनी ही है। मेन एक्सरसाइज आ जाए आप पेज नंबर एट्टी सेवन पे, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपको अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड की प्रैक्टिस आपको करनी है, जिसमें से आप फर्स्ट सेकंड थर्ड प्रैक्टिस कर सकते हैं। वहीं बात करें question number six, question number seven, question number eight, question number ninth, question number eleventh, tenth, इनकी आप अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। फिफ्टीन सेवनटीन लगा दिए मैंने, इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि इस बार आपका टू मार्क्स का आना है, तो टू मार्क्स में इतना बड़ा क्वेश्चन मुश्किल से होता है, लेकिन मैंने लगा दिया, आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। कोई बात नहीं, अगर नहीं कर पाए तो कोई भी दिक्कत नहीं है ना, बाकी ऑब्जेक्टिव तो आपको ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू करनी है। वही बात करें नेक्स्ट एक्सरसाइज की, तो उदाहरण नंबर बीस जो कि पेज नंबर नाइन्टी वन पे दिया है, इसकी आपको प्रैक्टिस करनी है। उदाहरण नंबर इक्कीस इसकी आपको प्रैक्टिस करनी है। और उदाहरण नंबर बाईस मैं आपको बता दूं, इसमें सममित आव्यूह और विसमित आव्यूह प्रूव करने को आएगा अब, है ना, अब उसमें आपको योगफल के रूप में व्यक्त नहीं करना होगा, तो आप उदाहरण नंबर बाईस समझ लीजिए कि इस साल आया था, उस हिसाब से आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। जी हाँ मेरे प्यारो, एक्सरसाइज थ्री पॉइंट थ्री है ना, इसमें आपको क्या करना है, question number first, question number second करना है, question number fourth, question number fifth, question number seventh, ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट। टेंथ आपके लिए इंपॉर्टेंट था जब बड़ा क्वेश्चन आता था, लेकिन अब बड़ा क्वेश्चन नहीं आना है, तो आपके लिए ये छोटे क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वहीं बात करते हैं हमें नेक्स्ट एक्सरसाइज की, है ना, इसके ऑब्जेक्टिव तो आप कर लीजिएगा थ्री पॉइंट फोर जो कि आपकी इस साल रिड्यूस कर दी गई है, यानी कि हटा दी गई है, है ना। सारांश तो आपको पढ़ना ही है हर चैप्टर्स का। हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर पे, जो कि चैप्टर नंबर फोर डिटर्मिनेंट्स यानी कि सारणिक, जो कि इस बार आपका सिक्स मार्क्स का आना है, जिसमें आपके दो ओटी और एक फोर मार्क्स का क्वेश्चन आना है। तो इसके इंपॉर्टेंट पर हम चलते हैं। तो फोर पॉइंट वन आपको करनी तो है, लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं है, है ना। सिक्स सेवन एट की आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट क्यों नहीं करनी है क्योंकि आपको आगे का नहीं आएगा, लेकिन इंपॉर्टेंट क्यों नहीं है कि बड़ा क्वेश्चन आएगा। तो फोर पॉइंट टू आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें आपको जो उदाहरण करनी है वो आपको तेरह चौदह पंद्रह तेरह काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसकी अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। तेरह चौदह पंद्रह सोलह इनकी आपको प्रैक्टिस करनी है। वही बात करें मैन एक्सरसाइज की, तो क्वेश्चन नंबर सेवन्थ ये भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एट्थ नाइन्थ, एट्थ का फर्स्ट करना है ना, टेंथ इलेवंथ इनके दोनों दोनों ट्वेल्व और फिफ्टीन सिक्सटीन तो आप करोगे ही करोगे। फोर पॉइंट टू काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा, यहाँ से क्वेश्चन आएगा ही आएगा। हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट एक्सरसाइज पे, जो कि हमारी फोर पॉइंट थ्री, इसमें आप उदाहरण नंबर सत्रह की प्रैक्टिस कर सकते हैं। वहीं बात करें मेन बुक की फोर पॉइंट थ्री है ना, मेन एक्सरसाइज की सॉरी, तो फर्स्ट सेकंड थर्ड क्वेश्चन की आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा और ऑब्जेक्टिव तो आपको करनी ही करनी है। वहीं बात करूँ अब नेक्स्ट एक्सरसाइज की 4.4 आपको प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि 4.5 नहीं आएगी, लेकिन इसमें से क्वेश्चन आना मेरे को तो नहीं लगता है कि क्वेश्चन आएगा। फिर भी हम चलते हैं उदाहरण नंबर 24 25, पेज नंबर 140 141 पे दिया है, इसके आपको प्रैक्टिस करनी है। उदाहरण नंबर 26 की आपको प्रैक्टिस करनी है। वहीं बात करें 4.5 एक्सरसाइज में तो आपके क्वेश्चन नंबर फिफ्थ सेवन्थ नाइन्थ ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। क्वेश्चन नंबर थर्ड भी आप देख सकते हैं और ट्वेल्थ थर्टीन तो आपको करना ही करना है। और यहीं बात करूं तो क्वेश्चन नंबर 16 भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं और ऑब्जेक्टिव की तो आपको प्रैक्टिस करनी ही करनी है। तो अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट पे, जो कि हमारा एक्सरसाइज नंबर 4.6, आप उदाहरण 28 कर लीजिएगा 146 पेज पे, और इसमें जो आपको प्रैक्टिस करनी है वो आपको 8, 12 और 15 की करनी है। तो ये थे हमारे फोर्थ चैप्टर के इंपॉर्टेंट, है ना। लास्ट में सारांश दिया जाएगा, वो आपको पढ़ना ही है। I hope आप समझ रहे होगे और आपका बहुत अच्छा एक तरीके से मार्किंग भी चल रही होगी। अगर आपको थोड़ा स्पीड में लग रहा है तो आप वीडियो को पॉज करके आराम आराम से मार्क कर लीजिएगा, इसमें कोई बात नहीं है, जल्दी जल्दी आप मार्क कर लीजिए, ऑडियो पॉज करके भी आप कर सकते हैं। तो हम चलते हैं अध्याय नंबर 5 यानी चैप्टर नंबर 5, सांतत्य तथा अवकलनीयता। इस बार जो आपका 8 मार्क्स का आना है, जिसमें से आपका दो ओटी, दो मार्क्स का एक क्वेश्चन, 4 मार्क्स का एक क्वेश्चन। तो फोर सॉरी 5.1 आपकी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो उसमें से आप उदाहरण 1, उदाहरण 2, उदाहरण 4, उदाहरण 3 इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। उदाहरण नंबर 7 की भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, उदाहरण 8 की भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं ना, इंपॉर्टेंट है उदाहरण नंबर, और आप 10 की भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। वही मेन एक्सरसाइज पे आ जाइए तो question number first, question number second इसकी आपको प्रैक्टिस करनी है। Question number six, eighth, tenth, thirteen, fourteen, sixteen, twenty three, twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven, twenty eight, twenty nine, thirty one. ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एक्सरसाइज, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन 100% आएगा ही आएगा। अब हम चलते हैं हमारी नेक्स्ट एक्सरसाइज पे, जो कि हमारी 5.2। इसमें आप उदाहरण 21, 22, 23 मार्क्स कर लीजिए और इसकी जो मेन एक्सरसाइज है उसमें आप question number first, second, fourth, six, seventh को मार्क कर लीजिएगा। भाई आपका नेक्स्ट एक्सरसाइज के उदाहरण है 182 पेज पे, उदाहरण 24, उदाहरण 25, 183 पे इसको मार्क कर लीजिएगा। 5.3 में आपको सेकंड, फोर्थ, नाइन्थ और टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन इसकी आपको प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन आपका आता ही आता है। अब हम चलते हैं हमारी नेक्स्ट एक्सरसाइज पे, जो कि हमारी 5.4। इसमें से आपको उदाहरण नंबर 29 जो कि पेज नंबर 190 पे दिया है, क्वेश्चन नंबर सेकंड और क्वेश्चन नंबर फोर्थ की प्रैक्टिस करनी है। और मेन एक्सरसाइज में आपको first, second, third, fifth, seven, tenth इसकी प्रैक्टिस करनी है। वहीं बात करें पेज नंबर 191 पे, उदाहरण नंबर 30 आपको अच्छी तरीके से करना है, 31, 32 और मेन एक्सरसाइज में आपको first, third, seventh, ninth, twelve, fourteen, fifteen इसकी आपको अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करनी है। हम चलते हैं हमारी नेक्स्ट एक्सरसाइज पे। 5.6 होगा आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आता ही आता है। तो उदाहरण नंबर 34 आपको अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करना है, उदाहरण नंबर 35, उदाहरण नंबर 37 और मेन एक्सरसाइज में आपको First, second, third, six, tenth, eleventh, इसकी प्रैक्टिस करनी है आपको अच्छी तरीके से। उदाहरण सैंतीस इतना नहीं है, लेकिन आपको जितने बताएं वो तो आपको अच्छे तरीके से करना है। नेक्स्ट एक्सरसाइज चलते हैं फाइव पॉइंट सेवन में आपको उदाहरण अड़तीस, उनतालीस, चालीस, इकतालीस। मैं इतने एग्जाम्पल क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि एग्जाम्पल में से mp board में आता ही आता है, आप लोगों को पता ही होगा, अगर नहीं पता तो फिर भी बता दिया मैंने। और आप मेन क्वेश्चन जो सिक्स्थ क्वेश्चन दिया है आपका फाइव पॉइंट सेवन का, उसकी प्रैक्टिस करनी है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की प्रैक्टिस करनी है जी हाँ मेरे प्यारों। और ट्वेल्व, थर्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन ये आपको अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करना है। नेक्स्ट एक्सरसाइज आपके फाइव पॉइंट एट इस साल रिड्यूस कर दी गई है, यहाँ से भी क्वेश्चन आता था लेकिन रिड्यूस कर दिया गया इस साल भी, पिछले साल भी था। वहीं बात करें इसके सारांश की, वो तो आपको हर चैप्टर के पढ़ने ही पढ़ने हैं। तो ये थे हमारे चैप्टर नंबर फाइव के इंपॉर्टेंट। वहीं बात करते हैं चैप्टर नंबर सिक्स की, जो कि हमारा अपकलज के अनुप्रयोग, जिसमें से आपका दो ओटी आएंगे और दो मार्क्स के दो क्वेश्चन आएंगे। तो इसकी जो पहली एक्सरसाइज अब सारी इंपॉर्टेंट हो गई है क्योंकि दो मार्क्स के दो क्वेश्चन आने हैं और वो हर एक्सरसाइज से आना ही आना है। तो उदाहरण नंबर एक, उदाहरण नंबर दो, उदाहरण नंबर तीन, उदाहरण नंबर चार, शुरू के चार एग्जाम्पल आप लगा लीजिए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट मैन एक्सरसाइज का, second, third, fourth, fifth, six तक आप मार्क कर लीजिए। फिर tenth, twelfth, thirteen, sixteen, seventeen, eighteen objective है, आप मार्क कर लीजिएगा जी मेरे प्यारो। और हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट एक्सरसाइज पे, जो कि हमारी सिक्स पॉइंट टू। इसमें जो आपके उदाहरण है, उदाहरण आठ, नौ, दस, ग्यारह, ये आपके काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वहीं बात करूँ उदाहरण नंबर बारह और सिक्स पॉइंट टू में आपको क्वेश्चन नंबर थर्ड अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करना है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर पाँच, छठवें में आपको बी सी ई की प्रैक्टिस करनी है, ट्वेल्व में आपको बी सी की प्रैक्टिस करनी है, थर्टीन आपको ऑब्जेक्टिव है, एंड जो आपका नाइनटीन है वो आपको अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करना है क्योंकि वो ऑब्जेक्टिव है। अब हम चलते हैं हमारी नेक्स्ट एक्सरसाइज पे सिक्स पॉइंट थ्री जो कि रिड्यूस कर दी गई है, सिक्स पॉइंट फोर वो भी रिड्यूस कर दी गई है, और सिक्स पॉइंट फाइव पे आ जाइए। मैक्सिमम मिनिमम यहाँ से क्वेश्चन आते ही है। इसके आप एग्जाम्पल ऑलमोस्ट प्रैक्टिस कर लीजिएगा ना, आपको मेथड आ जाएगा तो आपको सारे क्वेश्चन सिंपल लगने पड़ेंगे। तो thirty, thirty one, thirty two, thirty three and thirty four इसके आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। वही मेन एक्सरसाइज में बताऊँ आपको कौन सा इंपॉर्टेंट है, तो आप थर्ड के थर्ड फोर्थ, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ के second third, six seventh eight ninth इसकी आपको प्रैक्टिस करनी है, और ट्वेल्व से लेके सिक्सटीन तक आपको अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कर लीजिएगा आप। और वहीं बात करें इसके सारांश की, तो वो आप पढ़िएंगे क्योंकि आपको बता दिया है। तो ये थे आपके चैप्टर नंबर सिक्स के इंपॉर्टेंट। जी हाँ मेरे प्यारों, आप सभी जानते हैं कि जो आपकी बुक है वो दो पार्ट में है, पार्ट वन और पार्ट टू। तो ये था भाग वन यानी पार्ट वन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पार्ट टू की वीडियो में आने वाले समय में आपको प्रोवाइड करा दूंगा, आपको घबराने की बिल्कुल भी दिक्कत नहीं है, बहुत जल्द आएगी। जब तक आप इन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस कीजिए। तो I hope आपने मार्क कर लिया होगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the very best, have a great day, जय हिंद।